Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे बच्चों, यह एक अलार्मिंग और मोटिवेशनल वीडियो है। मैं इस वीडियो के ज़रिए आपको कोई इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन नहीं देने वाला, मगर यह बताने जा रहा हूं कि आपका मेडिकल कॉलेज में एंटर करने का रास्ता ओपन हो चुका है। डेट भी अनाउंस हो चुकी है, Application form भी रिलीज हो चुके हैं। हालांकि कुछ असामाजिक तत्व हैं जो नीट को अक्टूबर में करवाने की बात उठाकर आप लोगों को डिस्टर्ब कर रहे हैं। ये तो हर साल होता ही रहता है, पिछले साल भी ऐसा हुआ था। सिक्सटीन लाख स्टूडेंट में से टेन लाख ऐसे स्टूडेंट होते हैं जिनको सिलेक्शन से कोई लेना देना नहीं होता है। उनको पता होता है कि इस बार उनका सिलेक्शन तो नहीं होगा, तो वो बाकी स्टूडेंट को डिस्टर्ब करते रहते हैं। तो इनकी तरफ आपने बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है। आपके पास अभी 50 डेज़ का समय शेष बचा है। इन 50 डेज़ में आपको जी जान लगा देनी है। मैंने पहले देखा है कि जब एग्ज़ाम मई में हुआ करती थी तब मार्च और अप्रैल स्टूडेंट के लिए अहम होता था। इन दो महीने में जो स्टूडेंट रात दिन एक कर गया उसका सिलेक्शन हो गया। अब आप अपने स्टडी हावर्स बढ़ा दो, सोशल एक्टिविटीज़ बंद कर दो। आने वाला एक एक दिन का एक एक हावर्स आपके लिए इम्पोर्टेंट है। इन 50 डेज में सिर्फ और सिर्फ आपको नीट का क्वेश्चन पेपर ही दिमाग में होना चाहिए। आप ये मत भूलो कि कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। आपको अपने पेरेंट्स का सपना पूरा करने के लिए आपकी रातों की नींद या सुख चैन खोना है, वो भी सिर्फ 50 दिनों के लिए। आपने कभी ये अंदाज़ा लगाया है कि आपके सिलेक्शन पर आपके पेरेंट्स को कितनी खुशी होती है और बाई चांस सिलेक्शन नहीं होता है तो उनको कितना दुख होगा? ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि मैं भी किसी एमबीबीएस स्टूडेंट का फादर हूँ और ये सब कुछ महसूस कर चुका हूँ। आपकी खुशी से भी कहीं ज़्यादा आपके पेरेंट्स को खुशी होती है, तो क्या आप अपने पेरेंट्स की खुशियाँ नहीं चाहते? आप अपने लिए ही नहीं, अपने माँ-बाप की खुशी के लिए तो दिन रात एक कर दो। जाने कितनी उम्मीदें हैं उनके सीने में आपके लिए। बाहर से कठोर दिखने वाला आपका पिता, लेकिन अंदर से तो वो कांच की तरह ही है। माँ की ममता, जिसका कर्ज तो आप पचास दिन की मेहनत क्या पाँच हजार दिन की मेहनत करके भी नहीं उतार सकते। आपको अपने फ्यूचर की चिंता रहे या न रहे, मगर अपने पेरेंट्स की खुशी के लिए तो इन पचास दिन में दिन रात मेहनत करनी होगी।
आठ साल से मैं मेडिकल स्टूडेंट के बीच ही रहता आ रहा हूँ। हम विचार, बातें, दृढ़ संकल्प तो बड़े बड़े करते हैं, मगर जब उनको क्रियान्वयन करने का समय आता है तो कोई बहाना बनाकर अलग रास्ता निकालने की कोशिश करते हैं। बच्चों, आपका और मेरा एक अदृश्य पवित्र रिश्ता है। मेरा मोटिवेशन से काफ़ी स्टूडेंट के घर आबाद हुए हैं बिना किसी स्वार्थ के। मैं आपसे यही उम्मीद करता हूं कि अपने माँ बाप का नाम रोशन करें और इसके लिए पचास दिन अपने आप को नीट के हवाले कर दें। आज तक मैंने मेहनत करने से इंसान को निखरते देखा है, मरते नहीं देखा। ये पचास दिन आप अपने माता पिता के नाम कर दो, क्योंकि उन्होंने तो अपनी लाइफ का हर एक पल आपके नाम कर रखा है। तो क्या आप उनके लिए पचास दिन की मेहनत नहीं कर सकते? मैं आपका ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो के अंत में यही कहना चाहूँगा कि आप मेहनत करो। ये पचास दिन आपके लिए बहुत ही अहम है और मैं उम्मीद करता हूँ कि जब हम नेक्स्ट टाइम में मिलेंगे तो आप मेरे को ये कमेंट्स ज़रूर करेंगे कि सर आपके एक वर्ड से मेरी लाइफ चेंज हो गई। मैं यही उम्मीद के साथ इस वीडियो को यहीं अंत करता हूँ। फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद।